Hello friends, welcome to my channel one information. आज मैं आपको गर्भावस्था के 31 से लेकर 35 हफ्ते यानी कि 8 माह में शिशु के विकास के बारे में बताऊंगी कि गर्भ में शिशु 8 माह का पूरे होते होते कितना विकसित हो जाता है। शिशु अब आकार में एक बड़े खरबूजे जितना भारी हो गया होता है। आपके शिशु का वजन अब लगभग 2.1 किलोग्राम हो गया होता है। उसकी लंबाई करीबन 46.2 सेंटीमीटर यानी कि 18.2 इंच तक हो गई होती है और अगले आने वाले कुछ हफ्तों में उसका प्रतिदिन करीब 28 से लेकर 30 ग्राम वजन बढ़ने लगता है। संभव है कि आप केवल अपने पेट को देखकर ही ये बता पाएं कि शिशु किस तरीके की हलचल कर रहा है। गर्भ में शिशु किस अवस्था में है, इस आधार पर आप शिशु के उलटने पलटने पर उसके उतार चढ़ाव का अनुभव कर पाती हैं। एवं शिशु की हिचकियां आने पर आप इस हरकत को भी महसूस कर सकती हैं। और इस समय शिशु की हलचल बढ़ जाती है, वह अधिक मात्रा में लात मारने लगता है, उसके सुनने की शक्ति पूरी तरीके से विकसित हो जाती है। इस समय तक उसके सभी प्रमुख अंग फेफड़े को छोड़कर पूरी तरीके से काम करने लगते हैं। लगभग सभी बच्चे जो इस स्तर पर या इसके बाद पैदा होते हैं जीवित रहते हैं और स्वस्थ जीवन प्राप्त करते हैं। जो कि अब शिशु बड़ा होता जाता है तो उसकी हलचल पर आपको थोड़ा सा अनकंफर्टनेस फील हो सकती है। जैसे जैसे आपका शिशु गर्भ में ज्यादा जगह घेरने लगता है, उसके चारों तरफ मौजूद एमनियोटिक फ्लूइड कम होने लगता है। आपके गर्भाशय में अब जगह नहीं बची होती है। आपका गर्भाशय अपने वास्तविक परिमाण से 1000 गुना अधिक एक्सपेंड हो चुका होता है और अब गर्भाशय ऊपर आपकी पसलियों के नीचे है। यदि आपकी गर्भावस्था के शुरुआत में आपका वजन सही था तो अब तक आपका शायद 10.5 से लेकर 11 किलो तक वजन बढ़ गया होता है। हालांकि आपकी गर्भावस्था अब जल्द ही समाप्त होने वाली है, मगर अभी भी आपके शिशु को जन्म से पहले थोड़ा बहुत विकास करना भी बाकी रहता है। आठवें महीने में शिशु अपने विकास के आखिरी पड़ाव पर होता है। आठवें महीने में गर्भ में शिशु की पोजीशन पे भी खास ध्यान दिया जाता है। शिशु का सिर अब नीचे बर्थ कनाल की तरफ यानी कि नीचे की ओर हो जाना चाहिए। आठवें महीने में गर्भवती महिलाओं को फाइबर का सेवन करना चाहिए ताकि कॉन्स्टिपेशन ना हो। इस दौरान आपका वजन अब शायद ज्यादा ना बढ़े क्योंकि आपके गर्भाशय में जगह कम पड़ रही होती है। इस दौरान आपके बाल सामान्य से अधिक चमकदार लगने लगते हैं। गर्भावस्था के दौरान बाल घने हो जाते हैं क्योंकि गर्भावस्था में हार्मोन्स बालों का गिरना कम कर देते हैं। इस दौरान गर्भवती महिलाओं को सांस लेने में काफी परेशानी होना एक आम बात है, परंतु ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें तो इससे काफी हेल्प मिलती है। जरूरी है कि आप हर समय सही पोस्चर रखें और ज्यादा देर तक खड़े न रहें क्योंकि इससे आपकी पीठ पर शिशु का सारा भार आ जाता है। सरल योगासन और स्ट्रेचेस करने से आपको एक नॉर्मल डिलीवरी देने में भी सहायता मिलती है, लेकिन कोशिश रहे आठवें महीने में बेबी डिलीवरी ना हो क्योंकि 8th month में बेबी डिलीवरी सही नहीं मानी जाती है। तो दोस्तों ये थी जानकारी आठवें महीने में गर्भ में शिशु के विकास के बारे में। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक करिए, इसे शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching my video. Thank you, bye bye.